नई दिल्वी को कोलकाता से जोड़ने वाली नैशनल हाइवे पर मंगलवार की सुवा वाड़ा रसी मोहन सरा इलाके में खड़े ट्रक के पीछे खाली टैंक कर से जाठक राया आपको बता दे कि टक्कर इतनी जबर्जस्ती की ड्राइवर की मौत हो गई और खाल सी गंभी रूप से घायल हो गया हाइवे पर हुए हासे के कारण वाहनों का आवागमन ठपक हो गया साथी रामनगर से राजा तालाब तक भी सर जाम भी लग गया पुलिस ने दोनों वाहनों को हाइवे से किनारे करवाया तब जाकर लगबग एक घंटे के मसकत के बाद जाम खत्म हुआ और आवागमन समान हुआ आपको बता दे कि गयस का खाली टैंकर लेकर करनोज निवासी ड्राइवर सोनु सिंग और खालसी गजन सिंग गाजियाबास से वो कारो जा रहे थी मोहन सराय में नैशनल हाइवे के ओवर ब्रिज पर किनारे एक ट्रक खड़ा था उसी ट्रक के पीछे टैंकर तेजी से टक से तो वही स्थाने लोगों की सूचना पर मोहन सराय चौकी से पुलिस और एन एच एआई के कर्मचारी आये जिसके बाद गैस, कटर और ट्रेन मंगवाई गई लगबग आदा घंटे की कड़ी मसकत के बाद खालसी और ड्राइवर को ट्रैंकर से बाहा निकाला गया दोनो प्रिपोर्ट आई पिन